मैं तो इस सरकार से कह रहा हूँ के मोहबत भाई चारे के दिवाने दिन ही लोटा दो वो सस्ती डाल सबजी के सुहाने दिन ही लोटा दो ये अच्छे दिन तो अम्बानी अडानी को मुबारक हो हमें ऐसा गरो साहब पुराने दिन ही लोटा दो हमें ऐसा करो साहिब पुराने दिन ही लोटा दो और ये जो लोग आएं खरीदने आएं घराने आपके घरोंदे उजारने आएं उनसे कहना कि जुल्म करती ये जवानी भी नहीं मांगोगे खून में अपने रवानी भी नहीं मांगोगे मेरे मिट्टी के घरोंदों पे बरसने वालों मैं जो गर जूँँगा तो पानी भी नहीं मांगोगे डरना नहीं है जुकना नहीं है मैं नांदेर से ले करके रावेर से ले करके शिरामपुर से ले करके पाथरी से जालना से कोलापूर से शोलापूर से होते हुए चुनाप प्रचार करते हुए यहां पहुँचाओं आपको इतना बता रहा हूँ यकीन दिला रहा हूँ कि महरास्टा में महाविकास अगारी की सरकार बनने जा रही है मंदिरों में भजन चल रहा है मस्जिदों में दुआ चल रही है जिस तरब भी नजर तुम उठाओ बस अगारी की हवा चल रही है किसी जहासे में मताओ कोई महायुती किसी के चक्कर में मताओ वो सब अदल बदल के एक ही है नादान हो इस दौर में क्या धूण रहे हो तुम जहर की शीशी में दवा धूण रहे हो कुछ नहीं है वहाँ पर हाथ का पंजा है इस तरफ और इस तरफ वो लोग जिनोंने चुनाव निशान चीने वो लोग जिनोंने राजनेतिक दलों को तोड़ा वो किस मुझ से चुनाव में सुचिता और पवित्रता की बात करते है धरावी वालों मेरी आप से अपील है गुजारिश है के इस लड़ाई में बहन वर्शा का एक वार के लिए जब मैं पिछली बार अपना दामन फैला करके आया था तब भी आपने मेरा दामन भरा था मुझे मायूस नहीं किया था तो इस बार भी मैं छोटी बहन के लिए अपना दामन फैला करके आपके बीच में आया हूँ हाजी बब्बु जी भाईजान, फहीम साब, एमद साब ये सारे लोग लगातार मुझे इस इलाके का फीड़बेक दे रहा है पता रहे हैं कि जोती ताई ऐसी जोती जलाने जा रही है और अगर कहीं कोर कसर बचे की तो मशाल तो जली रही है तो तारी बज ही रही है किसी जहासे में नहीं आना है एक-एक ओट लेकर के पोलिंग बोट पे बीस तारीक को जाना है हाथ के पंजे का बटन दबाना है और धारावी में दबी हुई बटन की आवाज आपको क्या लगता है सिर्फ यहीं तक रहेगी दिल्ली तक जाएगी हम दो हमारे दो तक भी जाएगी उनकी नजरे सबसे ज़्यादा इसी असेंबली पे हैं तो उन्हें एसास दिला दो के जब भी आम आदमी जब भी भोला भाला सीधा साधा आदमी एक जुट होता है न तो बड़ी बड़ी हुकूमतों के परखचे उड़ जाते हैं साजिश करके आप हुकूमत तोड़ सकते हो लेकिन अवाम के दिल को नहीं खरीच सकते हो मुझे पता है आप वर्शाताई के साथ हैं और मैं वर्शाताई की कत्र इसलिए करता हूँ मेरे भाई क्योंकि वर्शाताई हो जोतीताई हो मैंने इन में जो एक खूबी देखी है वो ये है कि अवाम इनके लिए सिर्फ अवाम है ना हिंदू है ना मुसल्मान है मैं तुम्हें अपने उसूलों की कसम देता हूँ जब भी मैं ताई को देखता हूँ तो मुझे अशोक साहिल का ये शेर याद आता है कि मैं तुम्हें अपने उसूलों का कसम देता हूँ मुझको मज़ब के तराजू में न तौला जाए मैंने इंसान ही रहने की कसम खाई है मुझको हिंदू या मुसल्मान न समझा जाए ऐसी वर्शाताई के लिए आपका भाई आपका बेटा आपके लिए सड़क से संसत्तक आवाज उठाने वाला प्रताब गड़ी आपके बीच खड़ा है आप जानते हैं कि मैं पिछले दो साल से देश की पारलियामेंट में हूँ मैंने कहा ना अगर मैं पारलियामेंट में हूँ तो उसकी बुनियात में वर्शाताई खड़ी है वर्शाताई की वजा से देश की पार्लियामेंट में हूँ तो मैं बहन का शुक्री आदा करता हूँ और आप से ये कहता हूँ कि मेरे उपर जो बहन का कर्ज है उसे उतारने की जिम्मेदारी आपकी भी है क्योंकि मैं आपका हूँ आपकी दुआउं से पार्लियमेंट पहुचा हूँ तो वो कर्ज तभी उतर सकता है जब छोटी बहन असेंबली में पहुच जाए मैं इसलिए आप सबसे अपील करने आया हूँ साथियो और मैं तो जब से पार्लियमेंट पहुचा हूँ साहब मिलते हैं मुझे सुबह शाम मैं उनके सामने देखे चचा खड़े हैं जैसे ही साहब का नाम आया समझ गए कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ ये भाजब के लोग महायूती के लोग पोस्टर लगा रहे हैं महंगाई खतम करेंगे मैं तो एक दिन पारलियमेंट में बैठा था सामने भाजब के एक मिनिस्टर बोन ने लगे महंगाई कम करेंगे हमने का आपको शरम नहीं आती आप महंगाई पर बात करते हैं अरे भाजब की सरकारे तो वो सरकारे हैं जो फिलमे टैक्स फिरी करती हैं और कफन पर GST लगाती है, आपको कोई हक नहीं है महंगाई पर बोलने का, आपकी सरकारों ने आम आदमी का खून चूसने का काम किया है, जेब काटी है, मैं वहाँ खड़ा होता हूँ जब पारलियमेंट में, तो मैं आजकल बस प्रदान मंतरी जी को उनके नारे याद दिला कि भाईयो बेनो, देश के खजाने की चाभी मेरे हाथ मैं सौपदो मैं देश नहीं लुटने दूगा, यादे उनका ये नारा, चौकीदारी करूंगा, मैं वहाँ भी उनसे पूछता हूँ और यहां भी खड़ाओ के पूछ रहा हूँ, के कहां सोया है चौकीदार, ठक्क चौकीदार, कहां सोया है चौकीदार, बिजय मालियान आंक के नीचे से हो गया परार, कहां सोया है चौकीदार, कहां सोया है चोकीदार अचा सुबा से चुना परचार में निकला हूँ बहुत भूग लगी है और यहां खड़े होई है तो ऐसी सी खुश्बू आती है न यह लगता है कि भूग बढ़ती जा रही है कि चाहे अचा उपर से शायरी में खाने पीने की चीजों का नाम भी आने जाता है तो अंदर से और भूग उठती है कि चाहे बेचने वाला पूरा भारत बेच रहा है बेच रहा है कि नहीं बेच रहा है बेच रहा है कि नहीं बेच रहा है ये बाज़प के लोग कहते हैं बताओ कॉंग्रेस वालों 70 साल में क्या किया उसका हिसाब दो अरे मैं धारावी में खड़ा होकर के बाज़प वालों से कहता हूँ कि जो सरकार अपना चलाया हुआ 2000 का नोट 7 साल नहीं चला सकी वो हमसे 70 साल का हिसाब मान दिया क्या चाए बेचने वाला पूरा भारत बेच रहा है इसी काम में हासिल उसे महारत बेच रहा है के रेल बिक गई तेल बिक गया भी का हवाई अड़ा अगली लाइन पर तयार रहे ना एक नाम आएगा और दिल में गुदगुदी होना तो एक एक हाथ को कसम देता हूँ कोई आद खामोश नहीं रहेगा के रेल बिक गई तेल बिक गया भी का हवाई अड़ा सब कुछ बिकता देख के खुश है अपने जेपी नगदा के जनता महंगाई के मारी करती हाहातार कहां सोया है चोकिदार कहां सोया है चोकिदार दाराभी बालों मेरे भाईयों मेरी जहां तक आवाज जा रही है मेरी माओ बेहनों मेरे बुजर्गों ऐसे तमाम चेरे देख रहा हूँ जिनकी पेशानी की जुर्यों में पिछले 20 साल के हंदुस्तान का नक्षा लिखा हुआ है मैं उनसे भी मुखातिब होके कह रहा हूँ के एक बुरा वक्त है दिल्ली में बैठा हुआ हाकिम ये सोचता है महरास्टरा को अपने remote control से चलाएगा महरास्टरा को गुझरात के remote control से चलाएगा तो दिल्ली के हाकिम को ये बताना है कि नहीं महरास्ट्रा वीर शिवाजी महराज की और डॉक्टर बाबा साब अंबेटकर की धर्ती है इसको किसी रिमोट कंट्रोल से नहीं चलाया जा सकता मैं कल सांगली में उत्रा तो उडन दस्ता आया हेलिकॉप्टर की जाच करने के लिए बुले बैग में क्या रखाय दिखाईए हैं उसका बदला उसका जबाब आपको अपने होट से देना है महा विकास अगाडी के एक एक प्रत्याशी को मैं जामता हूं धारावी में रहने वाला एक आत्मी सिर्फ एक होट की हैसियत नहीं रखता आपके मुबाइलों में आपके दोस्तों के यारों के इतने नंबर है पूरे महारास्टा के सब को नंबर गुमाईए और आज से इस चुनाओ को वर्शा गायकवाल बनके लड़िये इमरान प्रताबगरी बनके लड़िये इस चुनाओ को राहुल गांधी बनके लड़िये और ठाकरे बनके लड़िये शरुत पवार बनके लड़िये इस चुनाओ को चुनाओ की तरह लड़िये क्योंकि जो यह सोचते हैं कि वो खरीद लेंगे, डरा देंगे, धमका देंगे, उन्हें बताईए कि जखन पर जखन खाके निकले हैं मैं पार्लियामेंट में गया न तो थोड़ा नौजवान हूँ तो जोश जाता है तो एक दिन हम सारे लोग पार्लियामेंट में हवाज उठा रहे तो तो सस्पेंड कर दिया गया 146 संसाद एक साथ सस्पेंड हुए ताही, याद है आपको न जब मैं बाहर निकला तो मीडिया के सातियों ने कहा आगया स्वाद हो गये सस्पेंड, तंज किया तो मैंने का देखो भाई, ये मुश्किल वक्त है अगर आज सस्पेंड नहीं हुआ होता तो अपनी नजरों में गिर जाता मुझे लगता कि मेरा नाम बुझदिलों में लिखा जा रहा है, बहादरों में नहीं सस्पेंड हुआ हो, इसका मतलब इंकलाब के लिए लड़ते वे सस्पेंड हुआ तो वहले आप शायर हैं, शायरी की भाशा में बताईए, मैंने का सुनिये जख्म पर जख्म खाके निकले हैं, हाम अगर मुस्कुरा के निकले हैं सर जुकाने का हुक्म जब आया और भी सर उठा के निकले हैं और भी सर उठा के निकले हैं और धारावी वालो, सानसत बाद में हुँ, शायर पहले हुँ जो कह रहा हूँ, ये आने वाले दिनों में होने जा रहा है के हर सितम का जवाब आएगा तेखना इंकलाब आएगा अगली जो दो लाइने है न वो अगर सच्ची लगे तो यहां से वहां बाई तरफ दाई तरफ जहां जहां तक मेरी आवाज भी नहीं जा रही है जो दूसरे कार्यालों में भी बैटे हैं वो भी ताली बजा सकते हैं किस देखना इंकलाब आएगा हर सितम का जवाब आएगा अच्छा भाजपा के नेताओं के शिंदेगट के नेताओं के भाशन सुनिये इतना तनाओं में भाशन देते हैं ऐसा लगते हैं खाना नहीं हजम हुआ है इधर हम लोगों का सुनिया हसते मुस्कराते बात करते हैं वर्शाताई हस रही है जोतीताई हस रही है भाई जान भी हसी रोकने की कोशिश कर रहे हैं बब्बु भाई सदियों की हसी के साथ खड़े हैं हम कितना हसते मुस्कराते चुनापर चार कर रहे हैं क्यों क्यों कि हमें पता है हर सितम का जवाब आएगा देखना इंकलाब आएगा त्यार ना हर सितम का जवाब आएगा देखना इंकलाब आएगा अच्छे दिन का किये थे जो बादा, उनका दिन भी खराब आएगा, उनका दिन भी खराब आएगा, और हम तो निकले हैं मुस्कुराते हुए, आज इसरैली में बहुत सारे लोग आये तो नहीं होंगे, लेकिन लाइफ देख रहे होंगे, आप सोचो नीन आएगी उन्हें, तब ये मिस्रे पढ़राओं के, हम तो निकले हैं मुस्कुराते हुए, और वो तिल मिला के निकले हैं, नारे हक लगा के निकले हैं, जखम पे जखम खा के निकले हैं, सर जुकाने का हुक्म जब आया, और भी सर उठा के निकले हैं, ताई, आई ये आप, अच्छा इस बार जोती ताई दो जलता हैं, लेके, ये मेरी प्यारी अच्छी वाली बहन है, और जिसके पास दो दो बहने हो, उससे खुशनसीब कौन हो सकता है, तो मैं अपनी इस बहन के लिए, अपना दामन पहलाने के लिए, आपके बीच में आया हूँ, आपका बेटा हूँ, आपका भाई हूँ, बदन में जो भी लहू है, तेरी अमानत है, जहां जहां हो जरू जिनक के बलपर और आपकी दुआओं के बलपर देश की पार्लियमेंट में बैठता हूँ, तो आपसे मेरा एक रूह का रिष्टा है, जजबाती रिष्टा है, इसलिए अपील करता हूँ, कि मेरे साथ उठाईए अपना एक-एक हाथ, और मुझे यकीन दिलाईए, उदर पीछे लोग हैं, उदर जो बोई तरफ भी खड़े हैं, मैं उनसे भी गजारिश करता हूँ, जाइए घरों से बाहर निकलिए पीस तारीक को, और अपना एक-एक-एक हाथ के पंजे के सामने वाले बटन पर दबा करके आईए, आपका होट सिर्फ जोती ताई को नहीं मिल चहती ताई जोती ताई हिस को बना वबी घरों अब कहुँगा मा विकास अगारी एक ही नंबर बोल दना काम चल जाएक, महा विकास अगारी चले है काम शूक्त शक्रित धरावी वालो वक्त की अपनी मझос्भूरियां है, अब सामजदों तो थोड़ा और फालो करना पड अचार मिनेट बाकी है यह पाइब आए इस परसन नान्देर में वाशन दे रहा था मैंने का यह थोखे बाजों की सरकार है सामने से एक नौजवान पोला नहीं साथ यह सिर्फ धोके बाजों की नहीं है खोखे बाजों की भी सरकार है ये धोके बाजों और खोके बाजों दोनों की सरकार है इसलिए इस सरकार का हटना बहुत जरूरी है मैं तो इस सरकार से कह रहा हूँ के महबत भाई चारे के दिवाने दिन ही लोटा दो यो सस्ती दाल सब्जी के सुहाने दिन ही लोटा दो ये अच्छे दिन तो अम्मानी अडानी को मुबारक हो हमें ऐसा गरो साहब पुराने दिन ही लोटा दो बहुत शुक्रिया धारावी वालों आप बेहन को जिताईए एक वादा आपसे करता हो तेज तारीक को रेजल्ट आएगा मुझे पूरा यकीन है कि हमारी बहन बहुत बड़े मार्जिन से जीतेगी उस 23 तारीक के बाद अगर 50,000 से जिताओगे न तो मैं अपनी निधी में से इंशालला कम से कम उतने लाग का तो आपको फंड दूंगा ही दूंगा यह में वादा करें जितने ऐसे जिताओगे यह लालच नहीं दे रहा हूं यह वादा कर रहा हूं आप से आप जिताओगे मेरी अगली निधी में से बेहन को यहां के डिबलप्न के लिए चाहे तालीम पर चाहे लाजरली के लिए किसी और काम के लिए आपकी आंदार जो भी फंड मांगें यह दूंगा यह दूंगा यह लाजर शुक्रिया बहुत नहीं है अभी नाख्पूर निकलना है जो निकलं 5-6 समाय है और को अकोला साइब में है 6-7 समाय है जा आज आपसे इजाज़त भूगा न ठोना है न रुकना है न डरना है न जुकना है महा विकास अगारी की सरकार मणाना है बहन जोती औाई को शिटाना है एक नमपजी बताँ प्रुप्राइब